इंडिया आज तक आपकी आवाज इस बार सपा सरकार बनाना है जिसमें सपा लोहिया वाईनी राष्ट्य महासाचेव रागवेंद्र यादव सामिल रहें बताते चले की कारिक्रम में आगामे विदान सवाचुनाव को लेकर चर्चा हुई जिसमें रागवेंद्र यादव ने पार्टी को बूत इस्तरीय मज वो खेट ने अपने तेस्तराज शब्दों से किया वही युवाजन सभा के जिलाद्यक्ष शम्शाथ खाजैसी ने कहा कि जिले में चारों प्रकोष्ट के जिलाद्यक्ष वापदादिकर लगाता है पार्टी के लिए काम कर रहे हैं विदान सवाच तिल्दोई के पूरे भावी पृत्यासी जुनायद हसन ने अपने शम्बोधन में कहा कि पार्टी कारे करता लगाता जन्संपर करते हुए सपा सरकार में हुए विकास कार्यों को बताने वह जादा से जादा लोगों को पार्टी में सामिल करने का काम कर रही है युव जन सभा जिला मीडिया प् खाड फेकने के रिए बेसबरी ससंद 2022 विधानतवा चुनाफ का इंतजार कर रही है तता इस बार पूंड बहुमत की सपा सरकार बनने जा रही है अम एटी जो में इश्कमान शर्वा के रिप्यार का कारिकरम था हुए आज हमारे समाजवाजी पार्टी के राज्टी अद् कारिकरम में उपस्टित हुए जिसमें हमारे सभी प्रकोष्ट चारों प्रकोष्ट के जीला जर्च उपस्टित रहे खास दोंके समसाथ खान जाईसी जी और जीला उताते करम करने और बूत्तव थार्थ्य काम करने और बूत्र लिए उसके अमल किया और आगे उनके नेजलेसान उसार जोभी कारिक्ष्य होगा वो साहर किया था अमेटे जनपत में विधान सभा चुनाओ को लेकर किस परकार की तैयारियां चल लगी है तैयारियां बड़ी जुरू चोरू से चल लेहें चारो प्रकोस के जिलाद जैच और पताजिकारी बड़ी केजी से काम कर रहे हैं और आने वाले विधान सबाद चुराओं में 2022 में उम्मीद यह है कि चारो विधान सबाओं में समाजवाजी प्रगपार्टी के प्रत्यासी की वंपर उटो से विजईर होगी और हम लोग अभी से ही कमर कसी हैं और भाजपा सरकार को खाट बेचने में जो भी और कसब जो भी जरूरत होगी उन सारी चीजों को हमने हद कंडे इस्तमाल करने के लिए काम करना सुनु कर दिया है जन्जन तक पहुँचने और हर एक साथ मिलने बैटने बात करने सर्कार की विकासकार्णों को जन्जन तक पहुँचाने का बड़ी तेजी से हम लोग काम कर रहे है और उम्मीद यह है कि चारोबिधान समाओं के साथ में 350 प्लस सीटे हमारी उस्तर प्रदेश में आएगी जिसमें हमारी सरकार समाजवाधी पार्टी की सरकार पूड बहमत की सरकार हमारी बनेगी